Good morning students. Today we'll learn EVS chapter number five ways to behave व्यवहार के तरीके। हमने इस चैप्टर में पहले पढ़ा, इसके दो पार्ट हमने पढ़े थे और दोनों पार्ट में हमने गुड मैनर्स के बारे में पढ़ा, ग्रीट ईच अदर के बारे में पढ़ा कि किस तरह से हम अगर कोई लोग हमें मिलते हैं तो हम उन्हें किस तरह से विश करते हैं। हमने मैजिक वर्ड्स पढ़े, थैंक यू, सॉरी और प्लीज़, कि हमें किसी से कुछ चीज़ लेना है तो हमें प्लीज़ बोलना है, हम किसी को हर्ट कर देते हैं अनजाने में तो हमें सॉरी बोलना है। ओके, जब कोई हमें कुछ उपहार देता है, गिफ्ट देता है तो हमें उसे थैंक यू बोलना है। हमें रेस्पेक्ट करना है एल्डर्स का, बी पंक्चुअल रहना है हमारे काम के प्रति, हमारा जो अराउंड है या एटमॉस्फेयर है उसे हमें चारों तरफ जो हमारा सराउंडिंग है उसे हमें क्या करना है, क्लीन रखना है। ओके, हमने ये सारी चीज़ें पिछली क्लासों में पढ़ी। ओके, नेक्स्ट हम डिस्कस कर रहे हैं page number thirty, be kind and helpful. हमें सबके प्रति कैसा रहना चाहिए, दयापूर्वक और मददगार पूर्वक रहना चाहिए। हेल्प एनीवन इन नीड, जब भी किसी को ज़रूरत हो, किसी को भी ज़रूरत हो तो हमें उसकी मदद करनी चाहिए या जिसको आवश्यक हो उसको हमें मदद करनी चाहिए। ओके, डू नॉट टीज और हर्ट एनिमल्स, जानवरों को मारना या सताना नहीं चाहिए। बी ट्रूथफुल, ट्रूथफुल या सत्य हो, सत्यतापूर्वक हो या सत्य बोलना चाहिए। ऑलवेज स्पीक द ट्रूथ, हमेशा सत्य बोलना चाहिए, सच बोलना चाहिए। ओके, नेवर लाई, झूठ नहीं बोलना चाहिए। बी हैप्पी एंड चीयरफुल, हमेशा मुस्कुराता हुआ और खुश रहना चाहिए। कीप स्माइलिंग, हमेशा मुस्कुराना चाहिए, हंसते रहना चाहिए। Everyone loves to be with a happy and cheerful child, हमेशा खुश रहने वाले सभी जो लोग हैं वो खुश रहने वाले और जो हंसते हुए से बच्चे रहते हैं उन्हीं को पसंद करते हैं। Nobody likes to be with a sad and ill, जो को कोई भी व्यक्ति उसे पसंद नहीं करता जो दुखी रहता है, हर समय उदास रहता है, उसे पसंद नहीं करता। और जो इल मैनर्ड होते हैं, कहना चाहिए कि जिनमें मैनर्स की कमी होती है, इल मैनर्ड का मतलब होता है कि जिनमें मैनर्स की कमी होती है, जो शरारतें करते हैं, जो दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं, ऐसे बच्चों को, दुखी बच्चों को कोई भी पसंद नहीं करता, या गुस्से वाले बच्चे होते हैं उन्हें कोई भी पसंद नहीं करता। सो हमें कैसा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, खुश रहना चाहिए, दूसरों के प्रति हमें आ, हेल्पफुल होना चाहिए, काइंड होना चाहिए। उन्हीं बच्चों को सभी पसंद करते हैं जो दूसरों का आदर करते हैं। कुल मिलाकर इस लेसन का मतलब ये है कि आपका व्यवहार ही आप, आपका व्यवहार ऐसा होना चाहिए कि आप दूसरों के प्रति मदद करते हों, आप दूसरों को हमेशा सच बोलते हों, अपने काम के प्रति पंक्चुअल रहते हों, दूसरों का आदर करते हों, आप अच्छे वर्ड यूज़ करते हों, दूसरों को हमेशा विश मिलने पर विश करते हों, तो ऐसे बच्चों को सभी पसंद करते हैं। ओके चिल्ड्रन, आई होप आप ये, आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thank you so much and have a nice.